सिंगरोली में बेरोजगारी को लेकर All India Youth Foundation ने प्रदर्शनकर कलेक्टर को ग्यापन सौपा प्रदर्शनकारी होगा कहना है कि यहां कई कमपनिया होने के बावजूद स्थानी लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है और जिनको रोजगार दिया गया है उनको बिना कारण के कमपनिया निकाल रही है All India Youth Foundation ने बेरोजगारी को लेकर सिंगरोली कलेक्टर को ग्यापन सौपा इस दौरान Youth Federation के अध्यक्षि अरुन पांडे ने कहा कि जिले में दरजनों कमपनिया होने के बावजूद भी यहां के सिक्षित बेरोजगार दरदर की ठोकरे खा रहे हैं युवाओ को रोजगार नहीं मिल पा रहा है जियापन के माध्यम से मांग की गई कि इस्थानिय बेरोजगारों को रोजगार दिलाया जाए अरुन पांडे ने कहा कि इस संबन में जिला कलेक्टर को कई बार पत्र लिखा गया परंतु उस पर अब तक कोई कारवाई नहीं की गई है मगर 15 दिवस के अंदर मांग पत्र पर सुनवाई नहीं की जाती है तो युवार बेरोजगारों द्वारा रोजगार को लेकर उगर आंदोलन किया जाएगा आज हम सब कामरेड यहां माजन मोड कलेक्टेट पर जो है कि बेरोजगारी के समस्या को लेकर के दर्म्या प्रदर्सन किये हैं और कलेक्टरस आपको ग्यापन दे रहे हैं यहां पर दरजन भर से आई हुई कमपनिया अपने मन के काम कर रही हैं यहां के अस्थानी रोजगार युवारों को नहीं मिल रहा है और यहां में केव जो अस्थानी नेता है वो पचास ते साथ अजार शातार अजार रुपए लेकर के युवाँ को रोजगार दिलाते हैं ऐसे भरश्ट नेताओं के खिलाब ऐसे भरश्ट कमपनियों के खिलाब जिला प्रसासन को हम चेतावनी देने आये हैं रविंद्रनाथ तगो उनिवर्सटी फॉर्मली नौन अस आइसेक्ट उनिवर्सटी तिपानियों से चंबल के पीडों से लगसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलो तक, ठेलों से मेलो तक, पकडंडियों से सडकों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से कूट मीती तक, दखन नीउज, आपके हत्त, आप देख रहे हैं दखन नीउज